अस्सलाम वालेकुम क्लास। आज के इस लेक्चर में हमने डिस्कस करना है adjusting entries, adjusting entries की टाइप, और हमने डिस्कस करना है कि adjusting entries की वो टाइप जो कि एक्सपेंसेस से रिलेटेड होती है। बेसिकली adjusting entries की दो ब्रॉड कैटेगरीज होती हैं। दो कैटेगरीज जो है, पहली कैटेगरी है वो एक्सपेंसेस से रिलेटेड होती है और जो दूसरी कैटेगरी है वो रेवेन्यू से रिलेटेड होती है। तो इस लेक्चर में हमने देखना है वो दो कैटेगरीज जो एक्सपेंसेस से रिलेटेड होती हैं। यानी एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस क्या होते हैं? जब आप किसी से सर्विस ले रहे होते हैं तो एक्सपेंसेस इनकर्ड हो रहे होते हैं या एक्सपेंसेस अकर्ड हो रहे होते हैं और हमने एक्सपेंसेस को रिकॉर्ड करना होता है। adjusting entries की जब हम बात करते हैं तो एक्सपेंस से रिलेटेड दो डिफरेंट हमारे पास सिचुएशंस होती हैं। यानी जब हम एक्सपेंसेस की बात करते हैं तो या तो आपने एक्सपेंसेस एडवांस में अदा किए होते हैं, जो एक्सपेंसेस एडवांस में अदा किए होते हैं वो prepaid, अनएक्सपायर्ड या एडवांस एक्सपेंसेस कहलाते हैं और उनको हम इनिशियली एज एन एसेट, यानी वो करंट एसेट होते हैं तो उसको हम एज एन एसेट रिकॉर्ड करते हैं। इसी वजह से इसको हम कहते हैं कन्वर्टिंग एसेट्स टू एक्सपेंसेस, यानी कि जब एडजस्टिंग एंट्री बनाने का टाइम आता है तो ये एसेट्स या ये prepaid या एडवांस किस में कन्वर्ट हो जाते हैं, एक्सपेंसेस में कन्वर्ट हो जाते हैं। इसी तरह अगर हम बात करें दोबारा एक्सपेंसेस की, तो एक्सपेंसेस का दूसरा तरीका ये होता है कि आप सर्विसेज लोगों से ले लेते हैं लेकिन उनको पेमेंट नहीं करते। जैसे आमतौर पे सैलरीज के साथ होता है कि एम्प्लॉई से आप काम ले लेते हैं और उसको सैलरी आपने पूरा मंथ गुजरने के बाद नहीं दी है तो वो अनपेड, एक्रूड या पेबल्स कहलाती हैं। अच्छा, एक्सपेंसेस में जब आप ट्रांजैक्शन पढ़ते हो और आपको ये रियलाइज हो जाए कि ये एक्सपेंसेस की बात हो रही है तो आप देखते हैं कि आइदर ये prepaid होना चाहिए या अनपेड होना चाहिए। prepaid का मतलब है पहले से अदा किया हुआ, अनपेड का मतलब है अभी आपने अदा नहीं किया। क्योंकि एक्सपेंसेस बाय नेचर डेबिट होते हैं तो दोनों सिचुएशन में, दोनों टाइप की एडजस्टिंग एंट्री में एक्सपेंसेस हम क्या करते हैं, एक्सपेंसेस को हम डेबिट कर देते हैं। और अगर prepaid की टाइप होती है तो prepaid क्रेडिट हो जाता है क्योंकि हम एसेट को कन्वर्ट कर रहे हैं एक्सपेंस में। और अगर अनपेड की टाइप होती है तो एक्सपेंसेस को हम, अ, कन्वर-, अ, एक्सपेंसेस को डेबिट करके और पेबल्स को हम क्रेडिट कर देते हैं।
दोनों सूरतों में, दोनों टाइप में हमारे पास जो डेबिट होता है वो एक्सपेंस होता है और इसमें हम अमाउंट जो लेते हैं वो expense for the period. Generally हम एडजस्टिंग एंट्री मंथ एंड पे पास करते हैं या फिर अगर हम ईयर एंड पे पास करें तो अमाउंट ईयरली लेते हैं, मंथ एंड पे पास करें तो अमाउंट मंथली लेते हैं। अब यहाँ पे कुछ ट्रांजैक्शंस हमारे पास मौजूद हैं, तो फर्स्ट स्टेप में हमने ट्रांजैक्शन पढ़ना होता है और हमने देखना होता है कि एक्सपेंसेस की बात कर रहे हैं या रेवेन्यू की बात कर रहे हैं। इस पर्टिकुलर लेक्चर में हम सिर्फ एक्सपेंसेस का जिक्र कर रहे हैं, तो हम ये देखेंगे कि एक्सपेंसेस आइदर prepaid होते हैं या अनपेड होते हैं, ये हमें ट्रांजैक्शन पढ़ने के बाद पता चलेगा। तो पहली ट्रांजैक्शन है salaries earned by golf course employees that have not yet been recorded or paid. Not yet been recorded or paid, यानी कि अभी पे नहीं हुआ, ना ही रिकॉर्ड हुआ है। तो इसका मतलब है सैलरीज यानी एक्सपेंसेस की तो बात हो रही है और ये वो एक्सपेंसेस हैं जो कि अभी पे नहीं हुए। तो क्योंकि ये एक्सपेंसेस से रिलेटेड है तो हम एक्सपेंसेस हमेशा डेबिट करते हैं। सैलरीज एक्सपेंस हम कौन सी साइड पे लिख देंगे? डेबिट साइड पे। और अमाउंट कितनी है? वन मंथ की, यानी कि 96 डॉलर की। उसके बाद सैलरीज एक्सपेंस के बाद हमारे पास हम क्या चीज क्रेडिट करेंगे? हम क्रेडिट करेंगे सैलरीज payable, क्योंकि ये अक्रूड की टाइप है इसलिए हम ये क्रेडिट साइड पे लिख देंगे। और कितना हम लिख देंगे? 9600। ये हम एंट्री पास कर देंगे। बिल्कुल इसी तरह कि ये हमने पढ़ के देखा कि ये किस चीज़ का जिक्र हो रहा है, ये पेबल्स का जिक्र हो रहा है, तो हम पेबल्स के हिसाब से एंट्री हम इसको पास कर देते हैं। तो ये आप देख लीजिए कि ये पेबल्स है और ये क्रूड या पेबल्स की टाइप है, तो अकॉर्डिंगली हमने यहाँ पे ये देखें payable का जिक्र है तो payable हमने क्रेडिट कर दिया और एक्सपेंस हमने डेबिट कर दिया। इसी तरह अब अगर हम दूसरी एग्जाम्पल पढ़ते हैं तो दूसरी एग्जाम्पल में लिखा हुआ है कॉस्ट्यूम रेंटल एक्सपेंस, यानी रेंट एक्सपेंस की बात हो रही है। For the month is six hundred dollar, पूरे महीने का रेंट एक्सपेंस सिक्स हंड्रेड डॉलर है। However the costume rental expense for several months has been paid in advance. Advance का मतलब है कि पहले से पे किया हुआ है, तो हमने ये पहले से पहले से पे की हुई की बात हम कर रहे हैं, एडवांस की बात कर रहे हैं। और जब हम एडवांस की बात कर रहे हैं तो देखिए एक्सपेंस हमेशा डेबिट हो जाएगा और क्रेडिट क्या हो जाएगा? prepaid या एडवांस या prepaid हम क्रेडिट कर देंगे। तो एंट्री क्या बनेगी? रेंट एक्सपेंस हमारा डेबिट साइड पे आ जाएगा। कितनी अमाउंट से आ रहा है हमारा डेबिट साइड पे? आ, हमने एंट्री सिक्स हंड्रेड की वन मंथ की अमाउंट है और क्रेडिट क्या कर देंगे हम? prepaid या एडवांस रेंट। तो एडवांस रेंट हमने क्रेडिट कर दिया। आप prepaid रेंट लिखना चाहें तो prepaid रेंट लिख दिए। जो हमारे पास डेटा में मौजूद होगा, adjusted trialbalance, unadjusted trialbalance में जो लिखा होगा हम अकॉर्डिंगली उसको रिकॉर्ड कर देंगे। prepaid या एडवांस का मतलब एक ही होता है। एक और हम एग्जाम्पल देते हैं, उसमें लिखा हुआ है अनरिकॉर्डेड इनकम टैक्स एक्सपेंस, यानी पहली बात फर्स्ट स्टेप एक्सपेंस का जिक्र हो रहा है और कौन सा एक्सपेंस है, अनरिकॉर्ड है, अभी तक रिकॉर्ड नहीं किया गया। यकीनन यहाँ पे फिर किसकी बात हो रही है, अनपेड की बात हो रही है। अ, और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ भी है, accrued in December amount to 19,000, this amount will not be paid until January 15। तो इसका मतलब है ये अमाउंट अभी तक पे नहीं की गई है और पे जनवरी 15 तक नहीं की जाएगी। एक्सपेंस का जिक्र हो रहा है तो हम एक्सपेंस लिख देंगे, इनकम टैक्स एक्सपेंस हमने लिख दिया। और किस साइड पे हम लिखेंगे, ये डेबिट साइड पे हम लिखेंगे। कितनी अमाउंट की बात हो रही है, 19,000 की बात हो रही है। और क्या चीज क्रेडिट हो जाएगी, payable. क्यों payable क्रेडिट होगा, क्योंकि अभी हमने पे नहीं किया है। अनपेड या नॉट पेड का वर्ड ट्रांजैक्शन में आ रहा है। इनकम टैक्स पेएबल्स हमने कौन सी साइड पे लिख देना है, क्रेडिट साइड पे। और कितनी अमाउंट की बात हो रही है, 1 मंथ की अमाउंट है 19,000। सिमिलरली हम देखेंगे नेक्स्ट ट्रांजैक्शन, इसमें लिखा हुआ है on the first of each month the theatre pays the interest which accrued in the prior month on its notes payable. Interest है, कंपनी इंटरेस्ट पे करती है तो एक्सपेंस का जिक्र हो रहा है। अब हमने देखना ये कि एक्सपेंस क्या उसने पहले से दे दिया है या देना बाकी है। तो अगर आप गौर से देखिए लिखा हुआ है at thirtieth, uh, September accrued interest payable on this note was, uh, 1067, यानी एक्सपेंस तो है, पे नहीं किया है, still this amount is payable और एक्रूड। तो एंट्री होगी इंटरेस्ट एक्सपेंस डेबिट और हम एक्रूड इंटरेस्ट या इंटरेस्ट payable क्रेडिट कर देंगे। और अमाउंट हम कितनी ले लेंगे, ये अमाउंट है 1062, क्रेडिट पे भी आ जाएगा 1062। सो इस लेक्चर में हमने क्या लर्न किया, इस लेक्चर में हमने लर्न किया कि एक्सपेंसेस हमारे पास जो एक्सपेंसेस से रिलेटेड adjusting entries होती हैं या तो वो पहले से अदा कर दी जाती हैं जिनको हम prepaid या एडवांस कहते हैं, या फिर हमने अभी पे नहीं की होती जिनको हम एक्रूड, अनपेड या पेबल्स कहते हैं। दोनों adjusting entries की टाइप में हमने एक्सपेंस डेबिट करना होता है। अगर prepaid है तो prepaid क्रेडिट हो जाएगा, अनपेड है तो payable क्रेडिट हो जाएगा। So that's it from this lecture. Next lecture में हम बिल्कुल इसी तरह दो एंट्रीज रेवेन्यू से रिलेटेड डिस्कस करेंगे। Okay class, take care.